हाय दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल में। मैं पुष्पा आपके सामने और एक रेसिपी के साथ आ गई। आज का जो रेसिपी है आपको देखते मालूम हो जा रहा है, डोसा है। डोसे में बहुत सारे वेराइटियाँ हैं और मूंग दाल का, उड़द दाल का, हरा मूंग दाल का, चना दाल का बहुत सारे डोसा हैं। मगर आज जो मैं बता रही हूँ मूंग दाल इंस्टेंट का बता रही हूँ। सिर्फ एक ही घंटे का भिगाने का है, बस उतना ही फटाफट बन जाएगा। बहुत अच्छा आसान तरीका है ये बनाने के लिए, बच्चों को मनाने के लिए भी। यहाँ पे मैं आधा ग्लास, छोटे ग्लास से आधा ग्लास लिया है। देखिए मूंग दाल, ये हरा मूंग दाल नहीं, पीला मूंग दाल है। अभी इसको हम दाल एक बर्तन में डाल देते हैं और वही ग्लास से मैं एक ग्लास उतना चावल लिया है। अगर आप लोग चाहिए तो यहाँ पे एक से दो चम्मच तक उड़द दाल भी डाल सकते हैं, मगर मैं नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ मूंग दाल का ही बता रही हूँ जो इंस्टेंट हम बना सकते हैं। मैं इसको एक घंटे तक भिगो के साइड में लगाया था। अभी हम इसको मिक्सी में डाल के जो डोसा का बैटर रहता है जिस तरह से, उसी तरह से हमें बनाना है। हमारे घर में जब भी डोसा और इडली का बैटर ख़त्म हो गया तो ये इंस्टेंट बच्चे आए तक बना ले सकते हैं। आप दोपहर में भिगाए तो वो लोग शाम में आए तक आपका बैटर रेडी रहता है। वो लोग आते फ्रेश होए तक गरम गरम डाल के दे सकते हैं। मैं यहाँ पे छोटा चम्मच एक चम्मच उतना जीरा डाला है और यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ, यानी पाव चम्मच उतना नमक डाल रही हूँ। आप अपना स्वाद अनुसार डालिए। और थोड़ा सा करे पत्ता डालती हूँ। बच्चे करे पत्ता नहीं खाते हैं, ऐसा डोसे में डाल के दिए तो उन लोगों को मालूम भी नहीं होता है इसमें करे पत्ता है और उनके आंखों के लिए बहुत अच्छा है। इसीलिए अब देखिए मैं मिक्स कर चुकी हूँ। देखिए एकदम डोसा बैटर जैसा जो है, डोसा बैटर ही डोसा बैटर के जैसा ही होता है। और ज़्यादा बारीक ना पीसिए, थोड़ा सा दरदरा पीसना है, तभी तो खाते वक्त एक क्रिस्पीनेस आता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप लोग एक बार ज़रूर इस तरह से ट्राई करिए। देखिए मैं ज़्यादा बारीक नहीं पीसा, थोड़ा सा दरदरा है, ज़्यादा दरदरा नहीं, थोड़ा सा दरदरा, एक क्रिस्पीनेस रवे के जैसा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा प्याज बारीक काट के लगा दिया है और हरी मिर्ची और थोड़ा सा करिए पत्ता। पैन को मैं गैस पे लगा चुकी हूँ, डोसा पैन को। डोसा पैन को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। उसके बाद जो बैटर है हमारा, इसको तेल वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये नॉन स्टिक है ना, इसलिए मैं तेल वगैरह कुछ भी नहीं लगा, ऐसे ही डाल देती हूँ। देखिए हम अगर परफेक्ट मेजरमेंट से लिए तो डोसा हम जैसा करें तो वैसा आएगा। देखिए राउंड बोलते राउंड, ओवल शेप में ओवल शेप में आएगा, जैसा हम डालेंगे वैसा ही आएगा। फ्लेम को लो में लगाना है, लो फ्लेम में लगा के पकाइए, अच्छा क्रिस्पी तो एकदम क्रिस्पी आएगा, जैसे हम चाहते हैं बच्चों को क्रिस्पी के जैसे चाहिए वैसा। और थोड़ा सा मैं दो तीन ड्रॉप्स तेल डाल चुकी हूँ। अगर तेल आपको पसंद नहीं है तो घी भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। और कटा हुआ प्याज प्याज भी डाल देती हूँ, थोड़ा सा रफ करते हुए डाल देती हूँ।
प्याज भी डाल सकते हैं, अगर ऑप्शनल है आप अगर चाहिए तो पनीर भी डाल सकते हैं और चीज़ भी डाल सकते हैं। बच्चों को जो पसंद है वो डालिए, डाल के दीजिए। शाम का वक्त या दोपहर का वक्त जो चाहिए वो दे सकते हैं। रात का वक्त और सुबह के वक्त तेल का कम दिए तो जितना कम दिए तो अपने बच्चों को उतना अच्छा हेल्दी रहेगा। मैं तो हमेशा सोचती हूँ जितना हेल्दी फ़ूड दे सके तो बच्चों को अपन दे सकते हैं। बड़े हुए तो अपना बात नहीं सुनते हैं वो लोग, अपना आपका वो जो चाहिए वही खाता बोलते हैं। इसीलिए हम जब तक हमारा हाथ में है हम उन लोगों को अच्छा सा हेल्दी फ़ूड देना है। बड़ा होने के बाद जो घर में खाते हैं, हमारे हाथ से खाते हैं, बाहर जाने के बाद क्या खाते हैं, अपन को ही नहीं मालूम रहता है। देखिए ये अच्छा सा क्रिस्पी ब्राउन कलर में आया, देखिए। अभी इसको हम फोल्ड कर देते हैं। देखिए एकदम क्रिस्पी कलर हो चुका है। देखिए कितना गोल्डन कलर है, बहुत बहुत अच्छा आया। प्याज ऐसा वाइट दिखे तो आप समझेंगे प्याज नहीं पका, मगर प्याज पक्का है, बहुत अच्छा है। ये दूसरा भी डाल चुकी हूँ, देखिए दूसरा भी राउंड आया है और इसको भी फोल्ड कर लेते हैं। देखिए देखिए ना एकदम गोल्डन कलर बोलते गोल्डन कलर आया है। और ये चटनी कौन सा भी चटनी से भी खा सकते हैं, नहीं तो ऐसा ही खा ले सकते हैं। बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिए, ट्राई करके अपने बच्चों को दीजिए, पसंद से खाएंगे। एक से जगह पे तीन चार खा लेंगे, उतना अच्छा टेस्ट रहता है। देखिए मैं तीसरा डोसा भी बना चुकी हूँ और अभी हम सर्व कर लेते हैं। देखिए मैं तीन डोसा ऐसा लगा चुकी हूँ। अभी इसके साथ मैं यहाँ पे पुदीने की चटनी बनाए है, टमाटर पुदीने की चटनी बनाया है। आप लोग चाहिए तो नारियल का भी चटनी ले सकते हैं, जैसे हम होटल के जैसा मिलता है वैसा वो भी बना के खा सकते हैं, नहीं तो पल्ली का चटनी भी खा सकते हैं। आप अपना ऑप्शनल लीजिए चटनी के साथ, नहीं तो सांभर के साथ भी खा सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट रहेगा। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है गोल्डन कलर, वो भी गरम गरम, और पुदीने का चटनी देखिए कितना अच्छा कॉम्बिनेशन है। बच्चों को हम इतना अच्छा हेल्दी फूड दे रहे हैं ताकि आगे वो लोग अच्छा तंदुरुस्त रहें और हेल्दी रहे, इसीलिए तो आप लोग देर ना कीजिए, आप लोग भी फटाफट से बनाइए, बना के अपने बच्चों को दीजिए और आप अपने फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना भूलिए मत। तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद दोस्तों।